हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू आई चैनल विवेडरी किप कोगी आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ एक मुंगदाल चिले की रेसिपी मुंगदाल चिले बहुत जादा हैल्दी और बहुत जादा टेस्टी लगते हैं आप इसे वेटलोस करते समय भी खा सकते हैं तो चलिए रेसिपी बनानी का प्रसेस शुरू करते हैं मूंग दाल चीरे बनाने के लिए में ले रही हूँ इकाटोरी मूंग दाल मैंने इस मूंग दाल को 2-3 गंट के लिए भी हो दिया था उसके बाद मैं लूंगी 2 हरी मिर्ची और 1 गंट अद्रक का टुकडा उसके बाद हम एक ब्लेंडिंग जार लींगे और उसके अंदर मू मूंग दाल दाल दीए जयान रखें इसके अंदर ज्यादा हमें पानी एड नहीं करना है अगर आपका पानी है इसके अंदर तो आप उसे साइट में कर दीजिए और इस तरीके से साइट साइट से मूंग की दाल डाल दीजिए अब इसके अंदर हम हरी मिर्ची और अद्रक डालेंगे इस तरीके से बारिक-बारिक काट लीजिए और इसका ठकन बंद कर दीजिए उसे ब्लैंड कर दीजिए ब्लैंड करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा पैस्ट काफी थिक हैं तो हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी एड करेंगे ये देखिए मैं इसके अंदर बस हलका सा पानी एड़ कर रही हूँ ज़्यादा हमें एड़ नहीं करना है और बचिवी मुंबाल भी मैंने इसके अंदर डाल दी थी अब हमें इसे ग्रेट कर लेंगे राइन करने के बाद में देख सकते हैं ये हमारे स्मूद पेस्ट बनके तायार है तो मैं इसको एक बाल के अंदर निकाल देती हूँ यह देखिए, यहां भी हमारा पैस्ट थोड़ा सा थिक मुझे लग रहा है, तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा जार के अंदर ही पानी लेंगी, और इन सब को अच्छे से मिक्स करके इस पैस्ट के अंदर ढाल दूँगी, यह देखिए हमने यह सारा पैस्ट इसके अंदर ढाल इस तरीके से एक मिनिट तक आप इसे हिलाते रहिए यह देखे हमारा टेक्चर तयार है अब हम इसके अंदर स्पाइस डाल देते हैं मैं आपर डाल रहे हूं हाफ टीजपून नमक हाफ टीजपून हल्दी और हाफ टीजपून लाल मिर्ज अब इन सबको आप अच्छे से मिल लीजिए इस तरीके से आप इसको अच्छे से मिला लीजिए अच्छे से हिला लीजिए इसे बिलकुल भी लंस नहीं रहने चाहिए या फिर कई नमक जादा नहीं रहे जाए इसलिए आप इसको अच्छे से मिलाईए इस तरीके से अच्छे से मिक्स करने की बाद में हमारा पैस तयार हो चुका है तो चलिए इसे बनाने का प्रसेश शुरू करते हैं मैंने एक तबा लिया है और इसके उपर ब्रश की साहिता से हलका हलका सा ओईल स्प्रेड कर लीजिए टेंशर मत लीजिए हम इतना ओईल यूज नहीं करना है हम इसे सब को निकाल लेंगे ओईल करम होनी के बाद में हम इसके उपर थोड़े से पानी के छीटे देंगे देखे इस तरीके से और इसे एक साफ कपड़े की साहिता से निकाल लेंगे ओईल और पानी दोनों को फिर इसका फ्लेम लो कर दीजी और आपका बैटर जो हमने बनाया था अभी उसे एक स्पून की साइता से इस तरीके से तब्वे पर फैला दीजिए ये देखे इस तरीके से अच्छे से फैलानी के बाद में आप इसे कम से कम एक मिनिट के लिए छोड़ दीजिए एक मिनिट बाद में हम देखेंगे इसके आइज़स अच्छे से निकलने लग गई है तो इसका मतलब यह अच्छे से पक चुका है ये देखिए इसे हलका हलका सा फ्रेस कर दीजिए हलका हलका सा फ्रेस करने के बाद में अगर इसकी दूशरी साइड भी पक जाती है पक जाती है तो इसे वापिस से फ्लिप कर दीजिए ये देखिए फ्लिप कर दीजिए हमारी दोनों साइड अच्छे से पक चुकी है तो हम यह देखिए अच्छे से पकt चुका है तो आँ हम इसे फॉल्ट कर देते हैं यह देखिए इस सर्मिंग डिश पे निकाल लीजिए और इसे सॉस के साथ सर्व करतेए तो यहां हमारे कुरकुरि खुलीे जिली भी पसंद आईए तो प्लीज मेरे चैनल के नीचे लाइक अबटन लिग कर दीजे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे, चल ले अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बा, हेई